Mehul ji, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा पहला सवाल आपसे ये है, आ, मैं समझना चाहता हूँ व्यूअर्स के लिए कि आपका बिजनेस किस प्रकार से फैला हुआ है, आप किस किन किन कम्युनिटीज में बिजनेस कर रहे हैं, थोड़ा सा प्लीज आप बताएं।
कमोडिटी, ऑलमोस्ट एवरी कमोडिटी जो हमारे एरिया में पकती है उसका हम करते हैं, बट जो हम करते हैं वो सीड के पर्पज से करते हैं, कमोडिटी कमर्शियल कमोडिटी नहीं।
जी
तो दोनों चीजें में फर्क है, दोनों की क्लीनिंग लाइंस में फर्क है, दोनों के क्लीनिंग नॉर्म्स में फर्क है।
जी
वीट है, वीट कमर्शियली जो क्लीनिंग प्लांट लगाते हैं और सीड के लिए लगाते हैं, दोनों में बहुत, दोनों में फर्क है। तो हमारा बेसिकली काम है सीड का। हम जो करते हैं वो वीट है, कॉटन है, मूंग है, उड़द है, सोयाबीन है, ग्राउंडनट है, ये सारी कमोडिटी करते हैं। बट जो मैंने बताया सारा का सारा सीड पर्पज से। क्लीनिंग लाइन में थोड़ा दोनों का फर्क रहता है।
बिल्कुल ठीक बात है। मतलब आप जो है वो सीड पर्पज से सारे प्लांट पे क्लीनिंग और ग्रेडिंग कर रहे हैं और जनरली प्लांट में कमर्शियल पर्पज से भी क्लीनिंग और ग्रेडिंग की जाती है, तो ये दोनों में डिफरेंस आपका बिल्कुल ठीक बात है।
हम्म। हाँ। हाँ।
आपने जैसे कि कहा मेहुल जी, आप सोयाबीन भी करते हैं, आप गेहूं भी करते हैं। मैं आपसे समझना चाहता हूँ कि ये अलग अलग कमोडिटीज के अंदर जो इम्प्योरिटीज हैं, क्या वो भी अलग अलग किस्म की होती है?
हाँ, अलग अलग किस्म की होती है। पर्टिकुलर एक कमोडिटी ले ले, सपोज की वीट, तो उसमें अंडर साइज रहता है, शेड वेरिएशन भी रहता है, लाइट वेट भी रहता है, कंकर पत्थर भी रहते हैं, तो सारी चीजें अलग अलग रहती है।
जी, तो दोनों कम्युनिटीज में इम्प्योरिटीज लगभग कॉमन नहीं होती, कुछ कुछ वेरिएशन उनमें रहता है।
कॉमन मतलब ये जो मैं बोल रहा हूँ ये वर्ड वाइज कॉमन रहती है, पर कुछ में प्लस रहती है। जैसे कि अंडर साइज की बात करें तो वो जितनी गेहूं में अंडर साइज हो, हो, होगी उससे शायद हो सकता है सोयाबीन में कम हो। जितना जो अपन निकलता है रेमिनेंट परसेंटेज, वो कमोडिटी वाइज अलग अलग रहता है।
जी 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 तो ये सारी जो भी इम्प्योरिटीज हैं मेहुल जी, इनको इनसे छुटकारा पाने के लिए और एक बेटर सीड बनाने के लिए आप प्लीज बताएं कि आपने किस तरह का प्लांट लगाया हुआ है और आपके प्लांट में कौन कौन सी मशीन है।
हम्म, मैंने पहले लगाया फाइव टी पी एच का AGROSAW का मशीन है, जिसमें प्री क्लीनर है, P C five fine cleaner है, और है D six and gravity machine है एस जी सेवन।
जी
ये एक प्लांट पहले लगाया था। उसके बाद जाके लास्ट ईयर मैंने एक और AGROSAW का दूसरा फाइव टी पी एच का सेम प्लांट लिया है।
तो दो लाइन लगाई है।
जी जी, तो आपके पास दो लाइनें हैं जिसमें आपके पास प्री क्लीनर्स भी हैं, डीस्टोनर भी है और ग्रेविटी भी है और फाइन क्लीनर भी है।
हाँ हाँ।
थोड़ा सा इस प्रोसेस को आप कैसे अपनी कम्युनिटी को कैसे क्लीन करते हैं, ब्रीफ में आप बताएंगे कि ये प्रोसेस कैसे वर्क करता है।
ब्रीफ में प्री क्लीनर जो है वो एक मैक्सिमम प्री क्लीनर और फाइन क्लीनर का दोनों का काम है अंडर साइज निकालना। तो प्री क्लीनर मैक्सिमम क्लीन करके दे देता है फाइन क्लीनर को, उसका लाइट वेट जो मटेरियल है वो सब करके ले लेता है और मैक्सिमम अंडर साइज वो, वो निकाल लेता है। तो फाइन क्लीनर में एकदम फाइन ट्यूनिंग मिलती है सीड को। तो जो भी जाली हम लगाते हैं, जैसा भी सीड चाहिए उतना परफेक्ट मिलता है और परफेक्ट आउट आउटपुट मिलता है, क्योंकि मैक्सिमम इम्प्योरिटीज प्री क्लीनर में निकल जाती है। तो जो फाइव टी पी एच जो अपना मतलब जो प्लान लिया है कैपेसिटी का, वो कैपेसिटी पूरी हमें मिलती है। पहले के लिए ये दो मशीन हो गई। उसके बाद पूरा माल जाता है डिस्टोनर में, तो उसमें पत्थर कंकड़ सब निकल जाते हैं और डिस्टोनर तो एकदम बढ़िया है AGROSAW का, एकदम फाइन निकलता है। उसके बाद पूरा माल जाता है ग्रेविटी में, कि जो ग्रेविटी हल्का माल निकलती है, उसमें अपने को दिक्कत आती है। हल्का माल अगर ज्यादा है, lot to lot seed, particular seed की बात करें तो लॉट टू लॉट वेरिएशन रहता है। तो अगर कोई पर्टिकुलर लॉट में हल्का माल ज्यादा है तो थोड़ी स्पीड कम रहती है उसमें ग्रेविटी में।
जी जी, एक डिफरेंस जो यहाँ पे मैं आपसे समझना चाहता हूँ मेहुल जी, जब हम सीड बना रहे हैं तो उस समय ग्रेविटी के फंक्शंस जो हैं, जो ग्रेडिंग के फंक्शन हैं, वो थोड़े से डिफरेंट हो जाते हैं। आप थोड़ा सा हमें समझाएंगे कि आप ग्रेडिंग किस तरह से करते हैं और रिजेक्शन माल किस तरीके से बाहर आता है सीड बनाने?
हम्म ग्रेविटी का फंक्शन,
जी, ग्रेविटी ग्रेविटी पे ग्रेडिंग आप।
ग्रेविटी का फंक्शन सीड सीड पर्पस से ग्रेविटी का फंक्शन बहुत ही अहम है, क्योंकि वो अंडरसाइज तो निकल गई आपकी, अंडरसाइज तो एक फिजिकल अपीयरेंस पता चल जाता है, फिजिकल आप देखोगे तो भी पता चल जाएगा। बट लाइट वेट जो सीड है, जो कि जर्मिनेशन का बहुत इश्यू होता है उससे, वो फिजिकली आपको दिखेगा नहीं, होता है हल्का, साइज सेम रहती है, वो क्लीनिंग मशीन निकाल लेता है, क्लीनिंग मशीन तो अंडरसाइज निकाल लेता है, उसके आगे आ जाता है, वो वो चीज ग्रेविटी सेपरेट करती है। तो सीड पर्पस के लिए ग्रेविटी का फंक्शन करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और उसमें अगर लाइट वेट ज्यादा है तो स्पीड जो अभी मैंने बताया उसकी कम हो जाती है, क्योंकि आपको धीरे चलाना आता है। जो मिडलिंग है वो बार बार रिपीट होता है, क्योंकि उसमें एक तरफ आता है हैवी सीड, एक तरफ बिल्कुल आता है, बीच में थोड़ा एरिया होता है जहाँ मिक्सिंग मिक्स आता है, जो मिडलिंग होता है जो हम रिपीट करते हैं वो बार बार रिपीट होता है।
जी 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 जी
और उसके आगे एक बहुत अच्छी चीज आपकी कंपनी की ओर से सजेस्ट भी हुई थी और हमने लगाया भी, वो मिडलिंग के लिए हमने एक जी टू को लगाया आगे के लिए, अभी नए प्लांट में अपनी छोटी ग्रेविटी आती है जो एग्रो AGROSAW की है जी टू करके, तो वो बहुत ही अच्छा फंक्शन करती है। उसमें हम क्या करते हैं, वो मिडलिंग वाला जो मटेरियल है पूरा वो जी टू में डाल देते हैं, जी टू में डाल के तो वो बार बार रिपीट नहीं होता, और अपनी कैपेसिटी एज it is जो पहले मिलनी थी, जो अच्छे लॉट में मिलने मिलती है कैपेसिटी, वही कैपेसिटी से रन होता है।
जी जी। तो मतलब आपने आपने एक बहुत ही बेहतरीन सॉल्यूशन किया है कि माल को रिपीट ना करें और उस उसकी जगह हम लोग एक छोटी ग्रेविटी मशीन ही लगा लें, तो वो जो मिडलिंग है जी, वो जो मिडलिंग है वो ग्रेविटी पे आप चलाते हैं और फिर आपको एक बेटर रिजल्ट, बेटर एफिशिएंसी मिलती है।
लगा ले, हाँ। हाँ, बिल्कुल।
जी, बहुत ही बढ़िया। तो क्या मैं मान सकता हूँ कि इस पूरे प्लांट में अगर सबसे बेहतरीन सीड बनाने के लिए स्पेशली सबसे बेहतरीन मशीन अगर होगी तो इस पूरे प्लांट में वो ग्रेविटी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस रखती होगी?
हम्म। सीड पर्पस के लिए बेहतर सबसे बे, सबसे बेस्ट ग्रेविटी है। ग्रेविटी आपका अच्छा होना बहुत जरूरी है सीड पर्पस से, आप अगर प्लांट लगा रहे हो।
जी जी। और जब मिडलिंग का आपने जो सोल्यूशन की बात करी, ये बहुत लोगों की शिकायत रहती है, इंक्वायरी रहती है। आपने बहुत अच्छी बात बताई है। I am sure कि व्यूअर्स इसको आ, इसका इसका बेनिफिट, इसका फायदा जरूर उठाएंगे। मेरा आपसे आखिरी सवाल ये है मेहुल जी कि आप ही की तरह कई और भी लोग हैं जो इच्छुक हैं इस बिजनेस में उतरने के लिए, अपना नया प्लान डालने के लिए, सीड बिजनेस में आने के लिए, आप उनको क्या सुझाव देना चाहेंगे?
हम्म। हम्म। सीधा मशीन्स की बात करें तो बेहतर क्वालिटी के मशीन्स बहुत ही ज़रूरी है सीड पर्पस के लिए, क्योंकि सिंपल अगर लाइट वेट सीड जो अपन हमने बात की ग्रेविटी मशीन्स के, जो लाइट वेट अलग करती है, उसी में दो तीन परसेंट भी मिक्स हो गया लाइट वेट सीड, तो वो सीधा जर्मिनेशन परसेंटेज पे इफेक्ट करता है।
जी।
इतना परसेंट आपका लाइट वेट सीड मिक्स हो गया गुड सीड में, जो कि साइज तो सेम है, दिखने वाला नहीं है, फिजिकल अपीयरेंस जो कमर्शियल काम करते हैं उसमें चलता है, सेम चीज है, तो लाइट वेट है तो भी उनको फर्क नहीं पड़ता। सीड में वो जर्मिनेशन पे सीधा इफेक्ट करता है, तो जर्मिनेशन परसेंटेज पूरे मतलब उसके उससे डाउन हो जाते हैं।
जी।
अच्छी क्वालिटी का मशीन होना, बेहतर काम करने वाला मशीन होना बहुत ही ज़रूरी है।